एक बार फिर सिस्वागत है आपका हमारे इस चानल में जहां आपको दिये जाते हैं आयुरवेद के घरेलू नुस्खे जिनका उप्योग कर आप अपनी परेशानी और बिमारियों को दूर कर सकते हैं वो भी बिना किसी साइड इफेक्ट्स के फेस गलो और गोरा रंग पानी के लिए कई तरह के कॉस्मेटिक, लोशन्स और ब्यूटी क्रीम्स तो आपने ट्राइ किये ही होंगे पर मन चाहे परिणाम नहीं मिल पाते और कई कई बार क्रीम इस्तमाल करने से स्किन खराब भी हो जाती है ये तो आप जानते ही हैं कि बेज ब्यूटी बनाए रखने, पिंपल्स, ड्राइ स्किन, ओइली स्किन जैसी समस्याओं के लिए सबसे बहतर और घरेलू नुस्ख है आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे ही घरेलू नुस्खों की जो फटा-फट आपके फेस को गोरा और चमकदार बना देता है अब देखिए कई बार हमने पार्टी या किसी फंक्शन पर जाना होता है पर समय ही नहीं होता ओफिस से आए है या घर पर और भी महमान है ऐसे में तयार होने का टाइम बहुत कम है तो हम आपको बताते हैं ऐसे घरेलू उपाए और फेस पैग जिससे आपका चेहरा मिंटों में दमक उठेग सबसे पहले तो आपको चेहरे को साफ करने की जरूरत है इसके लिए आपको चाहिए एक केतली पानी और थोड़ी सी रूई केतली में पानी डालके गरम करने के लिए गैस पर रख दीजिए अब जब भाप निकलने लगे तो चेहरे को केतली के पास लेकर जाएं और तवच पाउडर और कच्चा दूद एक कटोरा लीजिए उसमें एक बड़ा चमच मुल्तानी मिट्टी एक बड़ा चमच चंदन पाउडर और थोड़ा सदूड डाल कर गाढ़ा मिक्स्चर बना लीजिए अब इसे चहरे पर लगा लीजिए 15-20 मिनिट तक इसे चहरे पर रहने अब जब आप शीशे में देखेंगे तो हैरान हो जाएंगे अपने चहरे की चमच को देख कर अगर घर पर मुल्तानी मिट्टी नहीं है तो हम एक तरीका और बताते हैं चीनी को थोड़ा सा पानी में उबाल लें और गाढ़ा बना दें थन्दा होने पर इसमें नीमभू का रस मिला दें और चहरे पर लगा कर इसे सूखने दें और फिर बाद में इसे घिस के निकालें ताकि छोटे-छोटे बाल भी निकल जाएं और डेट सेल्स भी ये तो हुई बात फटा-फट गोरा होने और चहरे पर चमक लाने की अब अगर आप इन नुस्खों को रेगुलर यूज़ करेंगे तो आप पाएंगे आपका चहरा पर्मनेंटली गोरा और चमकदार हो जाएगा तो कैसे लगे हमारे आज के नुस्खे? हमारा वादा है हम लाते रहेंगे ऐसे ही फाइदे मंद नुस्खे तो अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारा चानल आयुर्वेदा होम केर है आपके घर का डॉक्टर धन्यवाद